नमस्कार दोस्तों, welcome direction study point, मैं सौरभ शुक्ला। दोस्तों इस वीडियो में हम आपके लिए लेकर आए हैं Bihar SSC inter level mains exam के लिए सामान्य विज्ञान के दोस्तों मोस्ट इंपॉर्टेंट पचास प्रश्न, जो कि जो कि दोस्तों ये हमारा टॉपिक हुआ जो कोशिका से जितने प्रश्न बनते हैं, यानी कि जो सेल है, सेल से बनने वाले हम इंपॉर्टेंट पचास प्रश्न देखने वाले हैं। दोस्तों सारे प्रश्न काफ़ी इंपॉर्टेंट है, आप वीडियो को ज़रूर अंत तक देखिएगा। आप कितने प्रश्न सही कर पाते हैं मैं ज़रूर बताइएगा। देखिए जो आपका एग्जाम डेट है वो उनतीस नवंबर को निर्धारित किया गया है। जब तक भी कोई ऑफिशियल नोटिस नहीं आता है तब तक आप जो है उनतीस नवंबर को ही जो है एग्जाम डेट मानकर तैयारी करें, क्योंकि हो सकता है कि उनतीस नवंबर को एग्जाम ले लिया जाए, तो उसके लिए जो है आपको तैयार रहना जो है ज़रूरी हो जाएगा। इस वीडियो का जो PDF है आपको टेलीग्राम से मिल जाएगी, तो आपको टेलीग्राम पर जाना है और direction_study_point सर्च करके जो है टेलीग्राम से आपको PDF भी मिल जाएगी। तो आइए शुरू करते हैं आज का वीडियो। देखिए पहला प्रश्न क्या है, देखिए इस वीडियो में जो है बीएसएससी में पूछे गए प्रश्न भी आपको मिलने वाले हैं, तो वीडियो को ज़रूर पूरा देखिएगा, सारे इंपॉर्टेंट प्रश्न हैं। पहला प्रश्न है, सेल का नाम किस जीव वैज्ञानिक ने सर्वप्रथम दिया था? तो सही आंसर क्या होगा? देखिए जो सेल का नाम था वो सबसे पहले दिया था रॉबर्ट हुक ने। किसे? सेल का नाम सबसे पहले किसने दिया था? रॉबर्ट हुक ने। तो हमारा सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर हमारा करेक्ट हो जाएगा, रॉबर्ट हुक। दूसरा प्रश्न है, कौन सी रचना जंतु कोशिका को वनस्पति कोशिका से विभेदित करती है? तो जंतु कोशिका से वनस्पति कोशिका को कौन सी रचना जो है अलग करती है? राइबोसोम, माइटोकॉन्ड्रिया, सेंट्रोमियर या फिर सेंट्रियोल। तो सही आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर डी, सेंट्रियोल वह रचना है जो कि जंतु कोशिका को वनस्पति कोशिका से विभेदित करती है। तो सही आंसर क्या होगा? अगर आपने डी चुना है तो आपका जवाब सही हो जाएगा। तीसरा प्रश्न है, कोशिका में राइबोसोम की अनुपस्थिति में कौन सा कार्य संपादित नहीं होगा? तो राइबोसोम की अनुपस्थिति में कौन सा कार्य संपादित नहीं होता है? वो हो जाएगा प्रोटीन संश्लेषण, क्योंकि जो प्रोटीन का संश्लेषण होता है यह राइबोसोम में ही होता है। तो सही आंसर क्या हो जाएगा? राइबोसोम की अनुपस्थिति में प्रोटीन का जो संश्लेषण है वो नहीं हो पाएगा, तो सी यहाँ पर सही उत्तर हो जाएगा। चौथा प्रश्न है, यदि माइटोकॉन्ड्रिया काम करना बंद कर दे तो कोशिका में कौन सा कार्य नहीं होगा? तो सही आंसर क्या हो जाएगा इस प्रश्न का? देखिए यदि माइटोकॉन्ड्रिया अपना काम करना बंद कर दे तो कोशिका में जो है भोजन का ऑक्सीकरण नहीं हो पाएगा। क्या हो जाएगा? भोजन का ऑक्सीकरण यहाँ पर नहीं हो पाएगा। चौथे प्रश्न का हमारा बी ऑप्शन जो है करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिएगा, पांचवा प्रश्न, कोशिका का ऊर्जा गृह यानी कि कोशिका का जो पावर हाउस होता है ये किसे कहा जाता है? देखिए ये प्रश्न काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो जो कोशिका का पावर हाउस है वो हम कहते हैं माइटोकॉन्ड्रिया। माइटोकॉन्ड्रिया का जो है को जो है सेल का पावर हाउस या फिर आप कह सकते हैं कि कोशिका का जो है ऊर्जा गृह कहा जाता है किसे? माइटोकॉन्ड्रिया को। सही आंसर क्या हो जाएगा? सी ऑप्शन हमारा यहाँ पर जो है करेक्ट आंसर हो जाएगा। छठा प्रश्न देखिए, निम्नलिखित में से कौन सबसे बड़ा कोशिकांग है? गुणसूत्र, माइटोकॉन्ड्रिया, प्लास्टिड या फिर गोल्जी काय? तो सबसे बड़ा कोशिकांग क्या है? आप अपना उत्तर जरूर दीजिएगा। सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, प्लास्टिड। देखिए सही आंसर हो जाएगा छठे का से जो प्लास्टिड है वो सबसे बड़ा कोशिकांग है, सी ऑप्शन करेक्ट है। सातवां प्रश्न देखिए, कोशिका में प्रोटीन संश्लेषण कहाँ होता है? कोशिका में प्रोटीन का संश्लेषण जो है कहाँ पर होता है? सही आंसर हो जाएगा राइबोसोम में। देखिए हमने भी पिछले प्रश्न में देखा था कि राइबोसोम की अनुपस्थिति में कौन सा कार्य नहीं हो पाएगा, तो वो कार्य है प्रोटीन का संश्लेषण, क्योंकि जो ये कार्य है यह राइबोसोम में ही होता है। तो आपने अगर बी चुना है तो आपका जवाब जो है करेक्ट हो जाएगा। आठवां प्रश्न है, पादप कोशिकाओं का सबसे बाहरी आवरण क्या कहलाता है? पादप कोशिकाओं का सबसे बाहरी आवरण क्या कहलाता है? आठवें का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, कोशिका भित्ति जो है यह पादप कोशिका का सबसे बाहरी आवरण कहलाता है। बी ऑप्शन यहाँ पर करेक्ट है। नौवां प्रश्न देखिए, कोशिका को एक निश्चित रूप प्रदान करती है निम्नलिखित में से क्या? कोशिका झिल्ली, कोशिका भित्ति, केंद्रिका या फिर गोल्जी काय। सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। देखिए जो कोशिका भित्ति होती है यह कोशिका को एक निश्चित रूप प्रदान करती है, जैसे कि ये कोशिका को जो है एक निश्चित रूप प्रदान करती है क्या? कोशिका भित्ति। तो हमारा यहाँ पर बी ऑप्शन जो है करेक्ट हो जाएगा। दसवां प्रश्न है, कोशिका द्रव्य में उपस्थित महीन, शाखित, झिल्लीदार और अनियमित नलिकाओं का घना जाल क्या कहलाता है? तो देखिए कोशिका द्रव्य में उपस्थित महीन, शाखित, झिल्लीदार और जो अनियमित नलिकाओं का घना जाल होता है उसे हम कहते हैं अंतःप्रद्रव्यी जालिका। क्या कहते हैं? अंतःप्रद्रव्यी जालिका। डी ऑप्शन यहाँ पर सही उत्तर हो जाएगा। ग्यारहवां प्रश्न देखिए, प्रोटीन निर्माण का सक्रिय स्थल क्या है? प्रोटीन निर्माण का सक्रिय स्थल क्या है? तो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी राइबोसोम। देखिए हमने अभी भी देखा था कि जो प्रोटीन का संश्लेषण होता है वो कहाँ पर होता है? प्रोटीन का संश्लेषण राइबोसोम में होता है, तो इसका जो सक्रिय स्थल हो जाएगा वो हमारा राइबोसोम ही हो जाएगा। तो इस प्रश्न का बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न है बारहवां प्रश्न, कौन सा कोशिकांग केवल पादप कोशिकाओं में पाया जाता है? तो देखिए बताना है कि कौन सा कोशिकांग केवल पादप कोशिकाओं में पाया जाता है। पहला है कोशिका भित्ति, लवक, रिक्तिकाएं या फिर उपर्युक्त सभी। तो देखिए यहाँ पर बात हुई पादप कोशिका की, तो देखिए जो कोशिका भित्ति है ये भी पादप कोशिका में पाया जाता है, लवक भी पाया जाता है और रिक्तिकाएं भी पाई जाती हैं। तो सही आंसर हमारा क्या होगा? ऑप्शन नंबर डी उपर्युक्त सभी, यानी कि ये जो तीनों हैं ये सभी जो है पादप कोशिकाओं में पाई जाती हैं। तो इस प्रश्न का डी ऑप्शन सही हो जाएगा। तेरहवां प्रश्न है, कोशिकीय श्वसन का सक्रिय स्थल क्या है? कोशिकीय श्वसन का सक्रिय स्थल क्या है? तो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी माइटोकॉन्ड्रिया। देखिए जो माइटोकॉन्ड्रिया होता है यही जो है कोशिकीय श्वसन का सक्रिय स्थल होता है। तो अगर आपने बी चुना है तो आपका जवाब जो है करेक्ट हो जाएगा। चौथा प्रश्न है, अवर्णी लवक यानी कि ल्यूकोप्लास्ट मुख्यतः कहाँ पर पाए जाते हैं? अवर्णी लवक यानी कि ल्यूकोप्लास्ट मुख्यतः कहाँ पर पाए जाते हैं? तो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, जड़ों की कोशिकाओं में जो है ल्यूकोप्लास्ट यानी कि अवर्णी लवक पाए जाते हैं। कहाँ पर? जड़ों की कोशिकाओं में। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर हमारा करेक्ट हो जाएगा।
पंद्रहवां प्रश्न देखिए, फूलों और बीजों को विभिन्न प्रकार के आकर्षक रंग कौन प्रदान करता है? फूलों और बीजों को विभिन्न प्रकार के आकर्षक रंग कौन प्रदान करता है? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, क्रोमोप्लास्ट जो है यही फूलों और बीजों को आकर्षक रंग प्रदान करता है। क्या? क्लोरो, क्रोमोप्लास्ट, याद रखिएगा क्रोमोप्लास्ट यहाँ पर है, क्लोरोप्लास्ट नहीं, क्रोमोप्लास्ट। अगला प्रश्न है सोलहवां, पत्तियों को हरा रंग कौन प्रदान करता है? पत्तियों को हरा रंग कौन प्रदान करता है? तो यहाँ पर हमारा सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, क्लोरोप्लास्ट। क्या हो जाएगा? क्लोरोप्लास्ट जो है पत्तियों को हरा रंग प्रदान करता है और जो क्रोमोप्लास्ट होता है यह फूलों और बीजों को विभिन्न प्रकार के रंग प्रदान करता है। तो इस प्रश्न का हमारा जो बी है करेक्ट आंसर हो जाएगा। सत्रहवां प्रश्न देखिए, आरआरबी में पूछा गया प्रश्न है, कोशिका की आत्महत्या की थैली क्या कहलाता है? यानी कि किसे कोशिका की आत्महत्या की थैली भी कहते हैं? तो सही आंसर हो जाएगा लाइसोसोम। लाइसोसोम को सेल की आत्महत्या की थैली भी कहा जाता है। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर जो है हमारा लाइसोसोम करेक्ट आंसर हो जाएगा। अठारहवां प्रश्न देखिए, लाइसोसोम में पाया जाने वाला वह एंजाइम जिनमें जीव द्रव्य को घुला देने या फिर नष्ट कर देने की क्षमता होती है क्या कहलाता है? तो सही आंसर हो जाएगा इस प्रश्न का option number D, hydrolytic enzyme वह होता है जो कि लाइसोसोम में पाया जाता है और यह एंजाइम जीव द्रव्य को घुला देने या फिर नष्ट करने की क्षमता रखता है। क्या है? Hydrolytic enzyme. Option number D यहाँ पर हमारा सही हो जाएगा। अगला देखिए प्रश्न, उन्नीसवां प्रश्न देखिए, उन्नीसवां प्रश्न हमारा जो है बीपीएससी में पूछा गया है। प्रश्न क्या है? अस्सी प्रतिशत से अधिक सेल में पाया जाने वाला पदार्थ कौन सा है? यानी कि सेल में यानी कोशिका में अस्सी परसेंट से अधिक पाया जाने वाला पदार्थ क्या है? सही आंसर हो जाएगा जल। देखिए जो कोशिका में जल है वो अस्सी परसेंट से अधिक पाया जाता है, तो सही आंसर हो जाएगा जल यानी कि वाटर। अगला प्रश्न देखिएगा, बीसवां प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सा कोशिका अंगक मुख्य रूप से पाचक एंजाइमों के संग्रह कार्य की तरह कार्य करती है? तो सही आंसर हो जाएगा जो लाइसोसोम होता है यह विभिन्न पा, पाचक एंजाइमों के संग्रहाकार की तरह कार्य करता है। डी ऑप्शन जो है लाइसोसोम हमारा यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला देखिएगा इक्कीसवां प्रश्न, किसकी उपस्थिति के कारण किसी पादप कोशिका और पशु कोशिका में जो है अंतर पाया जाता है? तो पादप कोशिका और पशु कोशिका में अंतर किसके द्वारा पाया जाता है, किसके कारण पाया जाता है? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, कोशिका भित्ति के जो कारण है इन दोनों में अंतर पाया जाता है। बी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा।
बाईसवां प्रश्न है, गोल्जी काय का प्रमुख कार्य क्या है? गोल्जी काय का प्रमुख कार्य क्या है? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, स्रावी जो है इसका प्रमुख कार्य है स्रावण। ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। देखिए तेईसवां प्रश्न मोस्ट इंपॉर्टेंट आपके लिए, क्योंकि देखिए BSSC में पूछा गया प्रश्न है 2018 में। कोशिका का रसोई घर किसे कहा जाता है? देखिए BSSC में आया वो प्रश्न है। तो कोशिका का रसोई घर किसे कहा जाता है? बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है। सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, क्लोरोप्लास्ट। क्या हो जाएगा? क्लोरोप्लास्ट को कोशिका का रसोई घर यानी कि सेल का रसोई घर कहते हैं किसे? क्लोरोप्लास्ट को। ऑप्शन नंबर डी इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। चौबीसवां प्रश्न देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा कार्य चिकने अंतःप्रद्रव्यी जालिका द्वारा संपन्न नहीं होता है? तो चिकने अंतःप्रद्रव्यी जालिका द्वारा संपन्न कौन सा कार्य नहीं होता है? तो इसे देखिए प्रोटीन का संश्लेषण हमारे यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा। ये भी आपने पढ़ा कि प्रोटीन का संश्लेषण कहाँ पर होता है? राइबोसोम में होता है। इसके अलावा अंतःप्रद्रव्यी जालिका में द्रवों का अधिगमन होता है, लिपिड का संश्लेषण होता है, स्टेरॉयड हार्मोन का संश्लेषण होता है। केवल ऑप्शन नंबर बी जो है प्रोटीन का संश्लेषण नहीं होता है, तो ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर हमारा सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है पच्चीसवां, देखिए ये भी BSSC 2018 में आया हुआ प्रश्न है। माइटोकॉन्ड्रिया की खोज किसने की थी? माइटोकॉन्ड्रिया की खोज किसने की थी? ऑप्शन नंबर हमारा ए करेक्ट हो जाएगा, ऑल्टमैन। देखिए माइटोकॉन्ड्रिया को ही सेल का पावर हाउस कहते हैं और इसकी खोज की थी ऑल्टमैन ने। ऑप्शन नंबर ए इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न है छब्बीसवां प्रश्न, कौन सा अंगक प्रायः जंतु कोशिका में उपस्थित नहीं होता है? तो कौन सा अंगक जो है प्रायः जंतु कोशिका में उपस्थित नहीं होता है? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, लवक। लवक जो है यह जंतु कोशिका में उपस्थित नहीं होता है। छब्बीसवें का ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। सत्ताईसवां प्रश्न है, लाइसोसोम्स क्या कार्य करते हैं? लाइसोसोम्स जो होते हैं वो क्या कार्य करते हैं? तो सही आंसर हो जाएगा सी ऑप्शन, अंतःकोशिकीय पाचन का कार्य करते हैं। कौन? लाइसोसोम। सत्ताईसवें प्रश्न का सी ऑप्शन अंतःकोशिकीय पाचन जो है करेक्ट आंसर होगा। अट्ठाईसवां प्रश्न है, कोशिका भित्ति किस प्रकार की होती है? यानी कि जो सेल वॉल होता है यह किस प्रकार की होती है? पारगम्य होती है, अर्धपारगम्य होती है, चयनात्मक पारगम्य होती है, या फिर अपारगम्य होती है? तो देखिए जो कोशिका भित्ति होती है यह पारगम्य होती है। क्या होती है? पारगम्य होती है। ऑप्शन नंबर हमारा यहाँ पर सही क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा, पारगम्य होती है। ऑप्शन नंबर ए सही उत्तर हो जाएगा। उनतीसवां प्रश्न है, माइटोकॉन्ड्रिया का भीतरी वलन क्या कहलाता है? माइटोकॉन्ड्रिया का भीतरी वलन क्या कहलाता है? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, क्रिस्टी। जो माइटोकॉन्ड्रिया का भीतरी वलन होता है उसे क्रिस्टी कहा जाता है। ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा।
तीसवां प्रश्न है, माइटोकॉन्ड्रिया किसमें अनुपस्थित होता है? देखिए, यीस्ट, कवक, जीवाणु या फिर हरे शैवाल। तो किसमें माइटोकॉन्ड्रिया उपस्थित नहीं होता है? सही आंसर हो जाएगा हमारा सी, जीवाणु में जो है माइटोकॉन्ड्रिया नहीं पाया जाता। इसके अलावा यीस्ट में, कवक में और हरे शैवालों में जो है माइटोकॉन्ड्रिया उपस्थित होता है, केवल जीवाणु में उपस्थित नहीं होता है। इकतीसवां प्रश्न है, जीव द्रव्य यानी कि प्रोटोप्लाज्म शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम किसने किया था? तो जीव द्रव्य शब्द का जो सबसे पहले प्रयोग था वो किया था पुरकिंजे ने। किसने किया था? सही आंसर हो जाएगा बी, पुरकिंजे ने जो है सबसे पहले जो है जीव द्रव्य शब्द का प्रयोग किया था। किसने? पुरकिंजे नामक वैज्ञानिक ने। बत्तीसवां प्रश्न है, जीव द्रव्य जीवन का भौतिक आधार है, यह कथन किसका है? देखिए, जीव द्रव्य जीवन का भौतिक आधार है जो ये कथन है हमारा सही आंसर हो जाएगा हक्सले। हक्सले ने यह कथन कहा था कि जीव द्रव्य जो है जीवन का भौतिक आधार है। तो बत्तीसवें का सी ऑप्शन हमारा यहाँ पर सही हो जाएगा। तैंतीसवां प्रश्न है, डीएनए के द्विहेलिक्स प्रारूप को पहली बार किसने प्रस्तावित किया था? तो जो हमारा डीएनए का द्विहेलिक्स मॉडल था, प्रारूप था, सबसे पहले प्रस्तावित किया था वॉटसन एवं क्रिक ने। किसने? वॉटसन एवं क्रिक ने। डीएनए का फुल फॉर्म आप सभी को पता होगा, डी ऑक्सीराइबोन्यूक्लिक एसिड जो है इसका फुल फॉर्म होता है। अगला प्रश्न देखिए, चौंतीसवां प्रश्न, न्यूक्लियस यानी कि केंद्र की खोज सर्वप्रथम किसने की थी? न्यूक्लियस की खोज सर्वप्रथम किसने की थी? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, ब्राउन ने जो है सबसे पहले केंद्रक यानी कि न्यूक्लियस की खोज की थी। तो चौंतीसवें प्रश्न का ऑप्शन नंबर डी हमारा सही हो जाएगा। अगला देखिए पैंतीसवां प्रश्न, कोशिका की क्रियात्मक गतिविधियां किसके द्वारा नियंत्रित होती हैं? कोशिका की क्रियात्मक गतिविधियां नियंत्रित होती हैं किसके द्वारा? तो सही आंसर हमारा हो जाएगा केंद्रक के द्वारा ही जो है कोशिका की क्रियात्मक गतिविधियां नियंत्रित होती हैं केंद्रक यानी कि न्यूक्लियस के द्वारा। और न्यूक्लियस की खोज किसने की थी? ब्राउन ने। तो इस प्रश्न का डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न है, गुणसूत्र यानी कि क्रोमोसोम शब्द किसने प्रदान किया? यानी कि सबसे पहले गुणसूत्र यानी कि क्रोमोसोम सोम शब्द का प्रयोग किसने किया? तो सही आंसर हो जाएगा वाल्डेयर ने जो है क्रोमोसोम शब्द जो है प्रदान किया था। बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न है सैंतीसवां प्रश्न, अंतः अंतः प्रद्रव्य जालक की खोज किसने की थी? अंतः प्रद्रव्य जालक की खोज किसने की थी? तो सही आंसर हो जाएगा पोर्टर ने। ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा। पोर्टर ने अंतः प्रद्रव्य जालक की खोज की थी। अड़तीसवां प्रश्न है, इलेक्ट्रॉन सूक्ष्मदर्शी की खोज किसने की? तो जो हमारा इलेक्ट्रॉन सूक्ष्मदर्शी है इसकी खोज की थी ऑप्शन नंबर ए नॉल तथा रस्का नामक वैज्ञानिकों ने जो है इलेक्ट्रॉन सूक्ष्मदर्शी की खोज की थी। उनतालीसवां प्रश्न है, वास्तविक केंद्रक किसमें अनुपस्थित होता है? वास्तविक केंद्रक किसमें अनुपस्थित होता है? सही आंसर हो जाएगा जीवाणुओं में। देखिए जो जीवाणु होते हैं इनमें वास्तविक केंद्रक जो है अनुपस्थित होता है, ये ऑप्शन करेक्ट है। चालीसवां प्रश्न है, सर्वाधिक संख्या में गुणसूत्र पाए जाते हैं निम्नलिखित में से किसमें? गन्ना में, आलू में, मनुष्य में, ओफियो ओफियोग्लोसस में। तो सही आंसर हमारा हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, ओफियोग्लोसस में जो है सर्वाधिक मात्रा में गुणसूत्र पाए जाते हैं। अगला देखिए इकतालीसवां प्रश्न, कोशिका का जीवित अंश जिसे हम जीवद्रव्य कहते हैं यह किससे बना होता है? कोशिका का जीवित अंश जो जीवद्रव्य कहलाता है किससे बना होता है? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, कोशिका द्रव्य, केंद्रक द्रव्य और अन्य कोशिकांग से मिलकर जो है जीव द्रव्य जो है बनता है। तो अगर आपने डी चुना है तो आपका जवाब जो है करेक्ट हो जाएगा। बयालीसवां प्रश्न है, कोशिकीय व आणविक जीव विज्ञान केंद्र कहाँ पर स्थित है? भारत में। तो भारत में कोशिकीय व आणविक जीव विज्ञान जो केंद्र है वो हमारा है हैदराबाद में स्थित है। कहाँ पर? हैदराबाद जो है हमारा ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न है तिरालीसवां प्रश्न, निम्नलिखित में से सबसे छोटी कोशिका कौन सी है? निम्नलिखित में से सबसे छोटी कोशिका कौन सी है? तो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, माइकोप्लाज्मा जो है यह सबसे छोटी कोशिका है। ए ऑप्शन हमारा तिरालीस नंबर प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। अगला देखिए चौबीस से चौवालीसवां प्रश्न, कोशिका के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? देखिए पहला क्या है, कोशिकाओं के आकार और आमाप विशिष्ट कार्य से संबंधित होते हैं, सही है। कुछ कोशिकाओं के बदलते आकार होते हैं, सही है। प्रत्येक कोशिका में निष्पादन की अपनी क्षमता होती है, सही है। चौथा ऑप्शन है कि सभी देह ऊतकों में एक ही प्रकार की कोशिकाएं विद्यमान है, ये गलत है। तो हमारा सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी जो है हमारा सही नहीं है, तो ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न है पैंतालीसवां, निम्नलिखित कोशिका अंगकों में कौन एक अर्धपारगम्य है? तो निम्नलिखित में से कौन सा एक अर्धपारगम्य है? तो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक, कोशिका झिल्ली जो है यह अर्धपारगम्य होती है, ये ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित पोषकों पोषकों में से कौन सा एक पौधों की कोशिका भित्ति का एक संरचनात्मक घटक है? तो पौधों की कोशिका भित्ति का जो एक संरचनात्मक घटक है वो हमारा हो जाएगा calcium, option number D correct हो जाएगा। अगला प्रश्न है, न्यूक्लियस के बाहर डीएनए कहाँ मिलता है? न्यूक्लियस के बाहर डीएनए कहाँ मिलता है? तो सही आंसर हो जाएगा माइटोकॉन्ड्रिया में जो है डीएनए मिलता है न्यूक्लियस के बाहर। तो सही आंसर क्या हो जाएगा? Option number C mitochondria. अड़तालीसवां प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस कोशिका अंगक से लाइसोसोम बनता है? तो किस कोशिका अंगक से लाइसोम लाइसोसोम बनता है? सही आंसर हो जाएगा गोल्जी काय से जो है, गोल्जी काय से जो है लाइसोसोम बनता है, सी करेक्ट हो जाएगा। अगला देखिए उनचासवां प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सा वह कोशिकांग है जो प्रोकैरियोटिक कोशिकाओं में नहीं पाया जाता है? तो प्रोकैरियोटिक कोशिकाओं में कौन सा नहीं पाया जाता है? सही आंसर हो जाएगा माइटोकॉन्ड्रिया जो है प्रोकैरियोटिक कोशिकाओं में नहीं पाया जाता है। और आज का हमारा अंतिम प्रश्न है, एक इमारत में ईंटें जीवों में किसके समान हैं? तो देखिए, जैसे किसी भी इमारत का जो आधारभूत भाग होता है वो ईंटें होती हैं, उसी प्रकार जीवन का जो आधारभूत इकाई है वो हमारी कोशिका होती है। तो सही आंसर क्या हो जाएगा? जीवन की आधारभूत इकाई क्या होती है? कोशिका होती है। तो ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा। तो देखिए, इस वीडियो में हमने कुल पचास प्रश्न देखे जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट थे। आपने कितने प्रश्न सही किए हमें ज़रूर बताइएगा। देखिए, अगर आपको PDF चाहिए तो टेलीग्राम पर जाकर आपको PDF ही मिल जाएगी आंसर के साथ साथ। दोस्तों, वीडियो को आप शेयर जरूर करें, क्योंकि वीडियो दोस्तों हमें बनाने में काफ़ी मेहनत लगती है। वीडियो को आप शेयर करेंगे तो दोस्तों अधिक से अधिक लोग इसका लाभ उठा पाएंगे और हमें भी जो है इससे प्रोत्साहन मिलता रहेगा। चैनल पर पहली बार जरूर सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।